नमस्कार, बहुत स्वागत। हमर chhattisgarh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। और इस वक्त आप देख पा रहे हैं, मेरे पीछे भी आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से एक बड़ा घटनाक्रम बिलासपुर में हुआ है। रिहायशी इलाका, ये साफ तौर पर नजर आता है रिहायशी इलाका, और फिर इस रिहायशी इलाके में पटाखे का भंडारण करके रखा गया था। मासूमियत ऐसी है कि जो महकमे पटाखे की वसूली के लिए जाते हैं उन्हें इस बात की खबर तक नहीं लगी कि दीपावली से पहले इस तरीके के घटनाक्रम होंगे। बिलासपुर से बड़ी खबर आप देख रहे हैं, पटाखा गोदाम में आग लगी है। 1.5 घंटे बाद भी विस्फोट का सिलसिला चलता रहा। गोदाम में लगातार धमाके होते रहे, आसपास के घरों को खाली कराया गया।
बड़ी लापरवाही जो है ये।
अवैध तरीके से पटाखे यहां जमा करके रखे गए थे। सबसे पहले news18 की टीम यहां पर पहुंची और सबसे पहले हमने आपको दिखाया किस तरीके से यह घटनाक्रम हुआ है। सहयोगी उमेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एक बार फिर आपको बिलासपुर लिए चलेंगे, किस तरह की स्थितियां। उमेश, फिलहाल क्या कुछ अपडेट इस पूरे मामले में?
ललित जी देखिए, 2.5 घंटे से भी ज्यादा का वक्त बीत चुका है और अभी भी जो आग है उस पर काबू नहीं पाया जा सका है। क्योंकि ये बताया जा रहा है कि जो ये गोडाउन है, सामने से भले ये छोटा आपको दिखाई दे रहा होगा, लेकिन भीतर ये एक बड़े रूप में है और इसके भीतर लगभग लाखों रुपए का जो फटाका है वो डंप कर रखा गया है। आप देख सकते हैं कि लगभग यहाँ 6 से ज्यादा जो है वो दमकल यहाँ पर आ चुकी है, लेकिन अभी तक के जो है वहां पर आग पर काबू नहीं पाया गया। एसडीआरएफ की टीम मौके पर पहुंची हुई है और जिस तरीके से लगातार यहाँ पर विस्फोट हो रहा है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी मात्रा में यहाँ पर जो है फटाके जो है वो यहाँ पर डंप किए होंगे। जो ये बिल्डिंग जो दिखाई दे रही है ये अब दरारें पड़ने लगी है, क्योंकि जितने लगभग 2.5 घंटे से अधिक का समय है जब इस बिल्डिंग के भीतर आग लगी हुई है और इसकी जो ज्वाला है ये पूरी तरीके से आसपास के दीवारों को पूरी तरीके से कमजोर कर दिया है। हालांकि जिला प्रशासन ने आसपास के लोगों को सुरक्षित जगह में रहने के लिए व्यवस्थित कर दिया है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि आप बगल में देखेंगे यहां पर एक्सिस बैंक है। आप सोचिए यहां पर लाखों लोगों के जमा पूंजी जो है इस बैंक पर जमा है और अब उसका असर जो है इस बैंक पर भी दिखाई देने लगा है। जो धमाके हो रहे हैं उसकी वजह से जो इनकी खिड़कियां हैं कांच की, वो दरारें क्रैक मार चुकी हैं। हालांकि जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन यहां पर मौके पर तैनात है और आग पर काबू पाने के लिए जो तमाम जो प्रयास है वो एसडीआरएफ की टीम मौके पर कर रही है। लेकिन आपको बता दूं कि ये जो आपको सामने से जो ये दुकान दिखाई दे रहा है ये महज एक सामने से एक दिखावा है, लेकिन इसके भीतर जो है एक बड़े पैमाने पर जो है फटाके रखे गए हैं यहाँ पर और लगभग लाखों रुपए के फटाके हैं। पिछले 20 साल से बताया जा रहा है यहाँ पर फटाकों को डंप किया जाता है और जब त्योहारी सीजन आता है तब यहाँ से फटाके अलग अलग दुकानों में जो है वो चिल्लर पे बेचे जाते हैं। और ये एक महीने पहले से इनकी तैयारी शुरू हो जाती है पटाखों को डंप करने की। और स्थिति आप साफ तौर पे देख सकते हैं कि एक बड़ी लापरवाही जो है जिला प्रशासन की, इसके साथ ही यहाँ पर जो इन लोगों ने ये पटाखे को डंप किया था उनकी निकलकर सामने आई है, क्योंकि रिहायशी कॉलोनी में वैसे भी ललित जी पटाखों को प्रतिबंधित किया गया है, विस्फोटक सामग्रियों को आप डंप नहीं कर सकते हैं, लेकिन बावजूद उसके यहाँ पर पिछले 20 सालों से ये काम चल रहा था।
जी।
आखिर इसके पीछे क्या मंशा थी, क्या यहाँ के अधिकारी कर्मचारियों को, लोगों को जानकारी नहीं थी, पहचान जानकारी नहीं थी कि यहाँ पर इस तरीके की स्थिति निर्मित हो रही है। अब जरा देखिए भीतर का नजारा आपको दिखाएंगे कि किस तरीके की स्थिति यहाँ पर बनी हुई है। ये देखिए, ये जो आपको नजारा दिखाई दे रहा होगा, अभी भी जो विस्फोट है वो इस गली पे दिखाई दे रही है। तो ये इससे साफ तौर पर स्पष्ट होता है कि किस तरीके से यहाँ पर लापरवाही जो है यहाँ पर बरती गई है। हालांकि जो आगजनी का वजह जो बताई जा रही है वो बताया जा रहा है शॉर्ट सर्किट, पर वो तो जांच का विषय है कि शॉर्ट सर्किट है ये क्या है। पर ये जरूर है कि लाखों लोग यहां पर, हजारों लोग जो है उनके जीवन के साथ सीधे तौर पर खिलवाड़ किया जा रहा है। एक छोटी सी चूक, एक बड़ी खामी जो है वो अब निकलकर सामने आई है। यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में आसपास के रिहायशी कॉलोनी में लोग रहते हैं। चूंकि इन इलाकों को जैसे ही आगजनी की घटना हुई, पुलिस प्रशासन मौके पर पहुंचकर इसे खाली करा दिया।
ठीक
अस्पताल है आसपास में, वहां पर छोटे छोटे बच्चे जो है वो एडमिट है।
ठीक, बिल्कुल
अब चूंकि स्थिति जो है उस पर काबू में पाने की लगातार कोशिश की जा रही है, जद्दोजहद किया जा रहा है, लेकिन आग पर अभी भी काबू नहीं पाया गया है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, और लगातार आप इस पर नजर बनाए रखें। ये बात उमेश ने सही कही कि ये आग ऐसा लगता है कि शॉर्ट सर्किट के चलते लगी होगी, पर दरअसल इसे ही लापरवाही की आग भी कहा जाता है। अगली खबर रायपुर से, कोल घोटाले मामले में बड़ा अपडेट, सौम्या चौरसिया को राहत नहीं, कोर्ट ने जमानत याचिका खारिज कर दी है। स्पेशल कोर्ट में जमानत याचिका सौम्या चौरसिया की तरफ से लगाई गई थी। एसीबी और ईओडब्ल्यू को केस डायरी पेश करने के निर्देश दिए गए हैं, लेकिन राहत नहीं मिली है। कोर्ट ने जमानत याचिका सौम्या चौरसिया की खारिज कर दी है। और इससे पहले भी सौम्या चौरसिया जमानत के लिए याचिका लगा चुकी हैं। व्यक्तिगत कारणों का हवाला देकर, बच्चे के छोटे होने का हवाला देकर वो भी खारिज हुई है। युगल हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सीधा रायपुर आपको लिए चलेंगे युगल के पास ज्यादा जानकारी के लिए। युगल, एक बार फिर जमानत याचिका खारिज।
ललित, सौम्या चौरसिया को किसी तरह की राहत नहीं मिल रही है। कोर्ट ने मामले की गंभीरता को देखते हुए और दोनों उभय पक्षों को, उनके वकीलों को सुनने के बाद ये फैसला सुनाया और उनकी जमानत याचिका है निलंबित अधिकारी सौम्या चौरसिया की, उसे रद्द कर दिया है, खारिज कर दिया है। और साथ ही साथ एसीबी ईओडब्ल्यू को जो जो पेश करने के लिए कहा गया है। चूंकि आय से अधिक संबंधित के जो मामले हैं तो उस पर भी चालान है वो पेश करना है और ऐसे में उनकी संपत्ति को भी अटैच किया गया है। तो कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि सौम्या चौरसिया को किसी तरह की राहत नहीं मिली है। लगभग 2 साल से वो जेल में बंद है और अलग अलग दरवाजों, जो अदालत के दरवाजे हैं उन्हें सौम्या चौरसिया और उनके वकील ने खटखटाया है, लेकिन किसी तरह से जमानत को लेकर के कोई राहत नहीं मिली है।
बिल्कुल
और एक बार फिर मामले की गंभीरता को देखते हुए विशेष कोर्ट ने उनकी अर्जी है, जमानत की अर्जी, उसे खारिज कर दी है। जी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत धन्यवाद युगल आपका इस तमाम जानकारी के लिए। सहयोगी युगल जानकारी दे रहे थे। इससे पहले आपने देखा न्यायधानी, वहां पर आग लगी है पटाखों में। यह भ्रष्टाचार की आग है जो सबको झुलसा रही है। और अब रफ्तार की आग कैसे कहर ढा रही है वो जान लीजिए। जशपुर में रफ्तार का कहर, दो ट्रकों की आमने सामने भिड़ंत हो गई है। हादसे में एक ड्राइवर की मौत हो गई, क्लीनर घायल हो गया। दूसरे ट्रक का ड्राइवर स्टीयरिंग में फंस गया, ट्रक को काट कर इस ड्राइवर को बाहर निकालना पड़ा। NH 43 की यह घटना है, डोड़का चौरा की, जहां यह हादसा हुआ है। आमने सामने की टक्कर में एक की मौत और ट्रकों की हालत आप देख सकते हैं किस तरह से यह हादसा हुआ है। अब एक बड़ा सवाल कि मुनाफाखोरों की आग कब बुझेगी। बलौदा बाजार में खनिज विभाग ने बड़ी कार्रवाई की है। रेत डंप करने वाले ठेकेदारों पर जुर्माना लगाया गया है। बीजेपी के नेता पवन साहू 7 लाख का जुर्माना लगा है। तय मात्रा से ज्यादा रेत डंप करने पर यह कार्रवाई हुई है। रेत को सफेद सोने के तौर पर भी जाना जाता है। राजस्व मंत्री के निर्देश पर यह कार्रवाई हुई है, लेकिन क्या वाकई इससे मुनाफाखोरी की आग बुझेगी? कतई नहीं। और अब एक आग होती है नेतागिरी की आग। खबर दुर्ग से है। लाल बहादुर शास्त्री जिला अस्पताल में नशे की हालत में 5 युवक पहुंचे। 5 युवकों में से एक युवक बीजेपी से भी जुड़ा हुआ है, उसके भी रसूख की आग है। महिला डॉक्टर के साथ, स्टाफ नर्स के साथ, वार्ड बॉय के साथ हाथापाई की गई, गाली गलौज की गई। पुलिस वाला जब रोकने पहुंचा तो उस पर भी हाथ उठा दिया गया। आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। महिला डॉक्टर और स्टाफ नर्स ने अस्पताल और कर्मचारियों की सुरक्षा पर सवाल उठाए हैं। सवाल उठ रहे हैं, सवालों की एक आग है, लेकिन जिम्मेदारों के पास उसके कोई जवाब नहीं। और अब बात नशे की कर ली जाए। अंबिकापुर में नशे के खिलाफ महिलाएं लामबंद हुई हैं। महिलाओं ने हाथ में डंडा लिया, रैली निकाली। यह महिलाओं के आक्रोश की आग है। ग्राम सभा में नशीले पदार्थ पर बैन की बात, नशे का सामान बेचने पर जुर्माना लगाने का फरमान। चैनपुर गांव में महिलाओं ने नशा मुक्ति रैली निकाली है। आपको अगर इस आग को महसूस करना है, chhattisgarh में किसी महिला से आप पूछ लीजिए क्या वो नशाबंदी और शराबबंदी का समर्थन करती है, उसका जवाब हां होगा।
अंबिकापुर से सहयोगी श्रवण हमारे साथ जुड़े हुए हैं। श्रवण, पूरी जानकारी।
वो सामाजिक बुराई तो है, लेकिन जिस तरह से नशे की लत पड़ने के बाद घर बर्बाद होते हैं और यही वजह है कि जो पैनपाट ब्लॉक के जो चैनपुर गांव की महिलाएं हैं वो लामबंद हो गई हैं। वो जो ग्राम सभा में सब फैसला हुआ है कि गांव में जो है ना ही शराब बनाया जाएगा, ना पिलाया जाएगा, ना ही शराब का सेवन किया जाएगा और शराब का सेवन बनाने वाले पर जो है 5,000 रुपया का जुर्माना लिया जाएगा। और इसी को लेकर के जो है गांव में जो महिलाएं हैं वो हाथ में डंडा लेके जो है रैली निकाली है और समाज को ये मैसेज और गांव के लोगों को ये मैसेज देने का प्रयास की है कि कोई भी गांव में जो है नशा नहीं सेवन करेगा और न ही नशा की कोई भी वस्तु को रखेगा और बनाएगा। और कहे कि जिस तरह से नशे के सेवन करके जो महिलाएं हों खासकर ये जानती हैं कि किस तरह से घर बर्बाद हो रहे हैं। जी।
धन्यवाद श्रवण इस तमाम जानकारी के लिए। और अब लाल आतंक की आग जो धीरे धीरे बुझती नजर आ रही है। सुकमा से बड़ा अपडेट आपको दे दें, सुरक्षा बलों और नक्सलियों में मुठभेड़ हुई है। करकनगुड़ा के जंगल में मुठभेड़, सर्चिंग अभियान के दौरान ही मुठभेड़ हुई है। सर्चिंग अभियान पर डीआरजी के जवान थे, बताया जा रहा है कि कोबरा बटालियन के जवान, सीआरपीएफ के जवान भी थे। खास बात यह है कि हिड़मा के जो कमांडर, कोर कमांडर वाले एरिया ये है, कोर एरिया नक्सलवाद का, जहां जवान पहुंचे हैं और ये मुठभेड़ चल रही है। चलिए आग से अब सियासत की तरफ लिए चलते हैं। chhattisgarh में कल से बीजेपी का मोर बूथ मोर अभियान शुरू होने जा रहा है। सीएम विष्णुदेव साय बगिया गांव में जो कार्यक्रम होना है वहां शामिल होंगे। डेप्यूटी सीएम अरुण साव लोरमी की जिम्मेदारी संभालेंगे। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष नगरनार में शामिल होंगे। डेप्यूटी सीएम विजय शर्मा कवर्धा में इस अभियान में शिरकत करेंगे। मंत्रियों और विधायकों को अपने अपने इलाकों में इस अभियान की कमान संभालने की जिम्मेदारी दी गई है।
अधिकारी को कल एक बूथ में जाना है और बूथ में जाकर कम से कम 100 सदस्य बनाने का निर्णय पार्टी ने किया है। इसी के तहत माननीय मुख्यमंत्री जी भी, माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी भी और हम सब भी बूथों में जाकर सदस्यता अभियान करेंगे और पार्टी के सदस्यता अभियान में हम सब मिलकर काम करने वाले हैं और पार्टी ने जो लक्ष्य निर्धारित किया है और उसके अनुरूप काम करेंगे। हर घर तक जाएंगे, हर मोहल्ले, हर समाज, हर क्षेत्र, हर वर्ग के लोगों को पार्टी से जोड़ने का ये अभियान चल रहा है।
सत्ता में रहते हुए संगठन को बढ़ाने की आग आप बीजेपी से सीख सकते हैं और विपक्ष में रहते हुए भी बुझी बुझी सी आग अगर आपको देखनी है तो कांग्रेस को देखिए। chhattisgarh में कांग्रेस संगठन की सूची फिर अटक गई है। अक्टूबर के दूसरे हफ्ते तक लिस्ट जारी नहीं हो पाएगी। न्याय यात्रा का हवाला दिया जा रहा है। जिला अध्यक्षों की नियुक्ति भी टल गई है। न्याय यात्रा के बाद जिला अध्यक्षों की नियुक्ति होगी। प्रभारी सचिवों के दौरे के बाद एआईसीसी को सूची भेजी जाएगी। हैरानी की बात यह है कि निकाय चुनाव सामने है, बावजूद उसके चीजें टल रही हैं। और अब वार पलटवार की आग। कांग्रेस की न्याय यात्रा पर डेप्यूटी सीएम अरुण साव ने निशाना साधा है। कांग्रेस ने chhattisgarh के लोगों को छला है, उनके मुंह से न्याय की बात शोभा नहीं देती, यह कहा है डेप्यूटी सीएम अरुण साव ने कांग्रेस की न्याय यात्रा पर निशाना साधते हुए।
कांग्रेस पार्टी ने हमेशा से देश के साथ, देशवासियों के साथ, प्रदेश के साथ, प्रदेशवासियों के साथ हमेशा अन्याय किया हो, धोखा किया हो, छला हो, उनके मुंह से न्याय की बात शोभा नहीं देती है।
और अब किसी भी कांड पर अपनी अपनी राजनीतिक रोटी सेंकने वाली आग। कवर्धा में कांड हुआ, इसे लेकर सियासत लगातार तेज है। लोहारडीह पहुंचे पूर्व सीएम भूपेश बघेल, जेल में बंद आरोपियों से मुलाकात वो करेंगे। एक आरोपी की मौत के बाद लगातार कवर्धा कांड को लेकर सियासी आग तेज हो चली है। और एक और आग है, वो है न्याय की आग। chhattisgarh में सड़कों पर आवारा पशुओं पर हाईकोर्ट सख्त हो गया है। हाईकोर्ट ने मुख्य सचिव को नोटिस भेजा है और सीधे सीधे यह पूछा है कि आवारा पशुओं से कितने दिनों में छुटकारा मिलेगा। मुख्य सचिव से 15 दिनों के अंदर यह जवाब मांगा गया है। क्या उनका ड्राफ्ट है, क्या उनकी योजना है, उनके अंदर भी कुछ काम करने की आग है या नहीं, अदालत ने पूछा है। लेकिन इन सब के बीच अगर आपको कोई आग परेशान करेगी, वो है बेबसी की आग, मजबूरी की आग। कांकेर में सिस्टम की लाचारी की तस्वीरें सामने आई, जिसे देखकर आप भी कहेंगे कि क्या वाकई सिस्टम के इतने बुरे दिन आ गए। कंधे पर यह सिस्टम है, इसी तरह से ले जाना पड़ता है। विश्वगुरु बनने के आउटर पर खड़े हैं आप और अभी भी खटिया पर मरीज को पहुंचाना पड़ता है। नारायणपुर जिले के ओरछा विकासखंड के बिरुलेर में एक व्यक्ति काम के दौरान गंभीर रूप से घायल हो गया। अस्पताल तक पहुंचाने के लिए सड़क और पुल नहीं है। इसके बाद कंधे पर टांग कर 15 किलोमीटर, अंदाजा लगाइए कंधे पर टांग कर 15 किलोमीटर कितनी देरी में चल पाएंगे आप, वो भी तब जबकि सड़क नहीं है। क्या मरीज को इलाज मिल पाएगा? 15 किलोमीटर ये लोग पैदल चले, अस्पताल पहुंचाया, तब कहीं जाकर जिंदगी बच पाई। हर कोई इतना खुशकिस्मत नहीं होता।
अबूझमाड़ वासियों के द्वारा एक घायल व्यक्ति को खाट में उठाकर लगभग 15 किलोमीटर पैदल चलकर ग्राम गट्टाकाल में मरीज को लाए। उस मरीज को मुझे जैसे ही जानकारी मिली, उप सरपंच को ट्रैक्टर की व्यवस्था करने बोला और ट्रैक्टर में डीजल पेट्रोल की व्यवस्था करके उन मरीजों को संबलपुर के मिर्चे नदी तक पहुंचाए। उसके बाद मिर्चे नदी से फोन करके एम्बुलेंस बुलाए और एम्बुलेंस के माध्यम से सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कोयलीबेड़ा में भर्ती कराए।
सहयोगी खेम नारायण हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास आपको लिए चल रहे हैं। खेम नारायण, ये इन तस्वीरों के बारे में बताइए, किस तरीके से कितनी तकलीफों से इस रास्ते को पार करना पड़ता है, कब से डिमांड कर रहे हैं और क्यों नहीं पूरी हो रही है डिमांड? खेम नारायण।
जी ललित, आपको मैं बता दूं कि सिस्टम की लाचारी की ये कोई पहली तस्वीर नहीं है, क्योंकि अबूझमाड़ का जो एरिया है काफ़ी अंदरूनी इलाका है और अबूझमाड़ में लाल आतंक का भी प्रभाव है और काफ़ी सारी नदी नाले जो है मानसून सत्र के दौर पर जो है उफान पर रहते हैं और ऐसे समय में अगर कोई बीमार पड़ जाए या किसी की दुर्घटना हो जाती है तो वहां तक एम्बुलेंस नहीं पहुंच पाता। उसका प्रमुख कारण है सड़कें नहीं होना और सड़कें नहीं बन पाने की वजह से जो है ग्रामीणों को इस तरीके से खाट में या किसी प्रकार का झोला बनाकर जो है ग्रामीणों को अस्पताल तक पहुंचाया जाता है। उसी कड़ी में जो है ये बीरू लेयर से एक ग्रामीण के घायल होने के बाद जो है ग्रामीणों ने जैसे तैसे करके जो है गट्टाकाल तक जो है इस घायल मरीज को पहुंचाया। उसके बाद आधे रास्ते से एम्बुलेंस पहुंची और इसे अभी कोयलीबेड़ा के स्वास्थ्य केंद्र में उपचार के लिए रखा गया है। वहां अभी भी उसका उपचार जारी है। हालांकि अब जो है मरीज खतरे से बाहर है, लेकिन कब तक अबूझमाड़ के जो जंगल हैं या अंदरूनी इलाके हैं वहां के लोगों को इस तरीके से जो है तकलीफों का सामना करना पड़ेगा, ये तो बहरहाल प्रशासन को भी पता है।
बिल्कुल ये बात आप सही कह रहे हैं।
उसके बाद भी जो है।
शुरुआत में मैंने कहा कि बेबसी की आग है, ये दरअसल सिस्टम की काहिलियत की भी आग है। बहुत बहुत धन्यवाद खेम नारायण इस तमाम जानकारी के लिए। सहयोगी खेम नारायण विस्तार से जानकारी दे रहे थे। और अब वो आग जो लोगों के अंदर पनप रही है, खुद से इंसाफ कर लेने की आग, खुद से न्याय कर लेने की आग, चाकूबाजी। बलौदाबाजार में चाकूबाजी और हत्या के आरोप में गिरफ्तारियां हुई हैं। एक नाबालिग भी शामिल है। पुरानी रंजिश में युवक की हत्या कर दी गई, चाकू से ताबड़तोड़ हमला किया गया। अब तक 4 आरोपी इस मामले में गिरफ्तार हुए हैं।